सर्वश्रेष्ठ कौन? ब्रह्मांड के सभी ग्रह, उपग्रह, पुच्छल तारे और उल्काएं मंच पर उपस्थित हैं। सूर्य सिंहासन पर बैठे हैं। एक तरफ सभी ग्रह क्रमशः सूर्य से दूरी के हिसाब से बैठे हैं। दूसरी तरफ चंद्रमा, पुच्छल तारे और उल्काएं बैठी हैं। बुध की तरफ देखते हुए।
मंत्री बुध, सभा प्रारंभ की जाए। जैसे आपकी आज्ञा सूर्यदेव महाराज, सभी ग्रहों में इस बात पर बहस छिड़ी हुई है कि ब्रह्मांड में सर्वश्रेष्ठ कौन है। सब स्वयं को एक दूसरे से महान बताने में जी जान से लगे हुए हैं।
सिर पकड़कर।
मेरी तो कोई सुनता ही नहीं। अब आप ही बताइए, इस बात का फैसला कैसे किया जाए?
मुस्कुराते हुए।
इसका फैसला करना तो बहुत ही आसान है। सबको बारी बारी से अपने बारे में कहने का अवसर दिया जाए। जो यह सिद्ध कर देगा कि उसमें सबसे अधिक गुण है, वही सर्वश्रेष्ठ होगा। मंत्री बुध, आप मेरे सबसे समीप हैं, तो क्यों ना आपसे ही यह शुरुआत की जाए।
शर्माते हुए।
जैसे आपकी आज्ञा सूर्यदेव महाराज, मैं आपका पड़ोसी हूं और सभी ग्रहों में सबसे छोटा हूं, लेकिन मेरी गति सबसे तीव्र है। मैं भार में अत्यंत हल्का हूं, पर ताप में आपसे थोड़ा कम, परंतु अन्य ग्रहों से काफी ज्यादा। यह बात तो बिल्कुल उचित है। मैं सदा आपकी परिक्रमा करता हूं, पर कभी आपको अपनी पीठ नहीं दिखाता। केवल अट्ठासी दिनों में आपकी परिक्रमा कर लेता हूं, तो इस हिसाब से शायद आपके बाद
हकलाता हुआ।
मैं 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 ही सर्वश्रेष्ठ हूं। आपके इन्हीं गुणों के कारण आप मेरे मंत्री भी हैं। अब एक अच्छे मंत्री की तरह न्याय करने में मेरा साथ दीजिए। ठीक है महाराज, मैं अब शुक्र को आमंत्रित करता हूं कि वह आपके समक्ष अपनी विशेषताएं बताएं।
झुककर।
धन्यवाद महाराज। मैं इस ब्रह्मांड का सबसे चमकीला ग्रह हूं। पृथ्वी वाले मुझे पृथ्वी का जुड़वा भाई मानते हैं। फिर मुझे सर्वश्रेष्ठ मानने में कैसा संदेह महाराज?
शुक्र, यह मत भूलो कि मैं हरी भरी हूँ, संपन्न हूँ। मुझ पर जीवन देने वाला जल है, वायु है और तो और एक चंद्रमा भी है।
इस प्रकार तो पृथ्वीवासी मुझ पर भी जलवायु, वनस्पति और जीवन की संभावना देख रहे हैं। मेरा रंग लाल है और मैं सौर मंडल का सबसे रहस्यपूर्ण ग्रह हूं। महाराज, मेरा आकार तो किसी से छिपा नहीं है।
धरती की ओर देखते हुए।
मैं इतना विशाल हूं कि मुझमें 1350 धरती एक साथ समा सकती है। मुझे सूर्यदेव की परिक्रमा करने में 12 वर्ष का समय लग जाता है। संक्षेप में कह सकते हैं कि मैं गुणों का भंडार हूं।
उसी समय शनि गर्व से बीच में आकर अपनी गंभीर वाणी में कहते हैं,
कैसी मनमोहक है मेरी आकृति और कैसी सुंदर है मेरी छटा। महाराज, मेरे पास एक या दो चंद्रमा नहीं, सैकड़ों चंद्रमा हैं। मेरे क्रोध से सभी थर थर कांपते हैं। मुझे प्रसन्न करने के लिए लोग पूजा पाठ करते और दान दक्षिणा देते हैं। सूर्यदेव मुझे सभी यूरेनस के नाम से जानते हैं। मैं आपसे अत्यंत दूर हूं। मुझे इंग्लैंड के खगोल शास्त्री विलियम हर्शेल ने सन 1718 में खोजा था। महाराज, अब मैं इन बड़े बड़े दिग्गजों के सामने क्या कहूं? मैं आपसे बहुत दूर हूं, इसीलिए मुझमें ताप बहुत कम है, पर मैं धरती से सत्रह गुना भारी हूं। मुझे कोरी आंखों से नहीं देखा जा सकता, इसीलिए मैं भी सर्वश्रेष्ठ होने की दौड़ में शामिल हूं। महाराज, मुझे प्लूटो भी कहते हैं। मैं शायद सौर परिवार का अंतिम सदस्य हूं। मैं आपसे अत्यंत दूर हूं। मुझे आपकी परिक्रमा करने में लगभग 250 वर्ष का समय लगता है। महाराज, मेरे साथ अन्याय हुआ है। पहले मुझे भी बुध, शुक्र आदि की तरह ग्रह की उपाधि दी गई थी, लेकिन कुछ वर्षों पहले ही मुझसे यह उपाधि छीन ली गई है।
रुआसा होकर।
मेरे साथ न्याय करें सूर्यदेव, मुझे सर्वश्रेष्ठ चुने। सबका पक्ष सुनने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि सभी ग्रहों, उपग्रहों आदि का सौर मंडल में समान महत्व है। इन सब के मिलने से ही सौर मंडल और ब्रह्मांड की रचना होती है। इनमें से कोई बड़ा नहीं, कोई छोटा नहीं। जैसे अनेक सुंदर सुंदर मोतियों से एक अति सुंदर माला बनती है, वैसे ही सभी ग्रहों, उपग्रहों आदि को मिलाकर एक ब्रह्मांड बनता है। सभी अपने अपने कर्म में लगे हुए हैं, इसलिए सभी श्रेष्ठ हैं, सभी महान हैं।
एक साथ। सूर्यदेव की जय हो, सूर्यदेव की जय हो।
सूर्यदेव की जय हो, सूर्यदेव की जय हो।
इसी के साथ पर्दा गिरता है और सभा समाप्त हो जाती है।